चलिए एक बार हम लाइव आ चुके हैं और आपको दिखाने वाले हैं बदहाली। जी हाँ, ऐसा हम क्यों कर रहे हैं वो हम आपको अभी दिखाते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं शिवपुर के पास समीप शिवगंगा तालाब में। जी हाँ, ठीक शिवपुर मंदिर के पीछे। और आप बदहाली देख लीजिए इन सीढ़ियों को। आप सोच रहे होंगे कि हम इन बदहाली पर क्यों सवाल उठा रहे हैं। जी हाँ, तो बता दें बिहार, झारखंड और यूपी का सबसे बड़ा महापर्व जिसे chhath puja के नाम से जाना जाता है वो आपसे कुछ ही दिनों बाद है। और आपको बता दें कि यहाँ की स्थिति आप देख सकते हैं। हम पहले आपको दिखाना चाहेंगे कि अगर हम इस पानी के करीब जाना चाहें तो शायद हम नहीं पहुंच पाएंगे, और जब हम नहीं पहुंच पा रहे हैं तो वो जो पर्व करने वाली महिला होंगी वो कैसे यहाँ तक पहुंचेगी। आप बदहाली की तस्वीर देख लीजिए। कहा जाता है कि करोड़ों रुपए जो है वह विकास के लिए दिए जाते हैं। क्या वह विकास सिर्फ कागजों तक सीमित रहता है या धरातल पर कितना कुछ है, वह तस्वीर आप देख लीजिए। 10 करोड़, 12 करोड़, 6 करोड़, 7 करोड़, इस तरह की बातें जो है आपने सुनी होगी। जी हाँ, यह करोड़ों का आंकड़ा जो है बोलने में तो काफी आसान प्रतीत होता है, लेकिन क्या कुछ विकास हो पाया है यह जमीनी स्तर पर आप देख सकते हैं। आज से कुछ ही दिनों बाद छठ है और अभी तक इसको लेकर जिला प्रशासन और नगर परिषद के जहन में यह बातें अभी तक नहीं आई है। जी हाँ, अभी अगर हमारे इस खबर चलने के बाद अगर कुछ होता भी है तो शायद वह तुरंत के लिए वह वैकल्पिक प्रावधान होगा, लेकिन वर्तमान के लिए समस्या जो है वह कुछ हल नहीं हो पाएगी। आप एक बार सीढ़ियों पर कैमरामैन से अनुरोध करेंगे कि आप दिखा दें, सीढ़ियों की स्थिति जो है वह टूट कर एकदम जर्जर हो चुकी है। आखिर जो पर्व करने यहाँ पर आएंगे वह इस पानी में कैसे उतरेंगे। हम ज्यादा समय नहीं लेना चाहेंगे और आपको लेकर चलते हैं, यहाँ के जो लोग हैं उनसे सुनाते हैं इस पर्व को लेकर क्या कुछ दर्द और क्या कुछ चिंता उनके मनों में है। आइए उन्हीं से सुनते हैं और उनके दर्द को आप भी इन तस्वीरों में साफ देख पाएंगे। चाचा, पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। इस बदहाली को आप कैसे देखते हैं? आज से कुछ ही दिनों बाद जो है छठ पर शुरुआत हो जाएगा, कैसे देख रहे हैं?
सबसे पहले हम यहाँ के पृष्ठभूमि को आप वर्णन करना चाहते हैं कि श्री श्री 108 रत्नेश्वर नाथ महात्मा रत्नेश्वर नाथ बाबा के जटा में बसा हुआ यह शिवगंगा है। हजारों लाखों करोड़ों आदमी यहाँ स्नान कर चुके हैं और सभी बाबा का दर्शन करके शिवगंगा में गंगा के तुल्य आज इसको सभी गोड्डा के जन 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 में फैला हुआ है कि शिवगंगा तालाब तालाब नहीं, यह साक्षात शिव का गंगा है जो शिव के जटा में बसा हुआ है। आज सदियों पहले, कुछ दिन पहले यहाँ का जल गंगा जल के सदृश लोग घर ले जाते थे और पान करते थे, लेकिन आज इस दुर्दन्य स्थिति को देखकर मालूम पड़ता है कि प्रशासन की दृष्टि नगर परिषद की स्थिति हमारे महान महान समाज सेवी पार्टी अडानी बाबू भी शायद नहीं देख पाए हैं। यहाँ की देख रहे हैं कि संपूर्ण जो सीढ़ी बनी हुई है, आज से 10-15 साल पहले वह टूट कर के कगार पर लगा हुआ है। यहाँ छठ व्रती सभी श्रद्धा से यहाँ आते हैं और गंगा घाट के किनारे यानी तालाब के किनारे अपना डाला रखते हैं।
आखिर इस स्थिति का जिम्मेदार आप किसको मानते हैं?
आप जिम्मेवार प्रशासन को ध्यान देना चाहिए। और यहाँ के स्थानीय जो है, कभी कभी जो समाज के कर्णधार हैं, गोड्डा के कर्णधार हैं, और यहाँ के दुर्जन स्थिति को संभालने का भार जो अडानी के ऊपर है, उनको भी ध्यान देना चाहिए कि इस स्थिति परिस्थिति से कैसे निपटा जाए। लेकिन अभी जो वर्तमान स्थिति है, छठ पर्व बहुत नज़दीक में आ गया है। जो जहाँ जहाँ खोड़र है, कि जहाँ तहाँ क्या सब जगह खोड़र है, उसको बोरा में सीमेंट या बोरा में गिट्टी भर करके उस खोड़र में लगा दिया जाए, ताकि छठ व्रती श्रद्धा और सुमन से घाट तक पहुंच सके। यही व्यवस्था हम कर जोड़ कर करते हैं कि इसका उद्धार शिवगंगा तालाब को कर दे।
तो चलिए आइए आपको और बात कराते हैं। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं, क्या कुछ कष्ट थी वह बयां किया इन्होंने। हमारे साथ कुछ युवा साथी हैं।
इसमें हम क्या
कितना दिक्कत होता है भैया, आप लोग छठ करेंगे, यहाँ पर घाट पर आएंगे, कैसे पानी में उतरेंगे?
दिक्कत तो बहुत होता है, दिक्कत तो बहुत होता है। और क्या बोले हमको,
आखिर किसको मानते हैं इस परेशानी का जिम्मेदार?
नगर परिषद जो यहाँ का है, godda का
जान रहे हैं कौन है नगर अध्यक्ष? कभी इस चीज को लेकर बात हुई है उनसे?
है ना, गुड्डू मंडल। हम लोग तो नहीं किए हैं, अगर हमारे कमेटी के सदस्य जो हैं वही करते हैं बड़े बड़े।
तो आप सुन सकते हैं, एक बार हम आपको फिर से दिखाना चाहेंगे, जल जो है वह पूरी तरह दूषित है और सीढ़ियां इस प्रकार से टूटी हुई है कि शायद अगर कोई वहां जाना चाहे तो उसे मनुष्य योनि से ऊपर उठना होगा। तो आखिर वह जो मुद्दाएं हैं, वह जो विकास की बातें हैं, वह कहाँ है आज के युग में, और क्या हुआ है godda नगर परिषद क्षेत्र में विकास, और आखिर क्यों खामोश है जिला प्रशासन, यह सवाल उत्पन्न होता है। कल दिन यहाँ पर छठ करने लोग आएंगे तो किस प्रकार इस पानी में वह उतरेंगे और कैसे पूजा पाठ को देंगे, क्योंकि यह कोई छोटा मोटा पर्व नहीं, छठ महापर्व है। तो हम यह सवाल आप दर्शकों के लिए छोड़ना चाहेंगे कि इसके लिए कौन है जिम्मेदार और किसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए। हम उन समाज सेवियों से भी कहना चाहेंगे कि कहाँ हैं आप, यह आपका भी दायित्व है, या जिला प्रशासन का दायित्व है, या नगर परिषद का दायित्व है कि इसकी साफ सफाई होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से महापर्व नजदीक है। जैसे कि चाचा ने बताया कि 15 वर्ष पहले ही इसका निर्माण किया गया और वहां से इसकी जो है कोई मरम्मती नहीं की गई। तो आखिर वह योजनाएं जो है जो बड़े बड़े राशि की होती है वह किस पटल पर जो है सार्थक साबित हो रही है। आप दर्शकों से अनुरोध करूंगा कि कमेंट बॉक्स में जो है जरूर अपना राय दें कि आखिर इन सब परिस्थिति के लिए कौन जिम्मेदार है, क्या जनप्रतिनिधि, क्या नगर परिषद, क्या जिला प्रशासन, या क्या वह समाज सेवी जो यह कहते हुए नहीं थकते हैं कि हमने समाज सेवा की। इस लाइव को हम यहीं पर समाप्त करते हैं।